तो दोस्तों, गर्मियों में अक्सर स्किन पर एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम देखने को मिलता है। जैसे कि आप लोग स्किन पर देख पा रहे हो, कुछ इस तरह बाम्स यानी रैशेस यानी कुछ दाने जैसे दिखने लगता है और जिसे घमौरिया या फिर prickly heat rashes भी कहते हैं इसे। तो दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा इची यानी खुजली और जलन महसूस कराता है और बहुत ही ज़्यादा इरिटेंट भी कराता है। तो दोस्तों, इसी प्रॉब्लम को सोल्यूशन लेकर आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये prickly heat rash यानी जो घमौरिया है, इसका Treatment क्या है या फिर इसे होने के बाद क्या सावधानीता बरतनी चाहिए। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके शरीर पर घमौरिया यानी prickly heat हुआ है तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या क्या करना चाहिए वो मैं आज के इस वीडियो में बताऊँ। तो दोस्तों, सबसे पहला जो आपको करना है वो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, यानी शरीर को हाइड्रेट रखना चाहिए। और उसके अलावा भी दोस्तों, स्किन को बहुत ही ज़्यादा ड्राई कर कर रखना चाहिए। और उसके अलावा भी दोस्तों, जब भी आप नहाते हो तो ठंड पानी से नहाना चाहिए। इसका मतलब होता है कि आपके शरीर को जितना हो सके ठंड में रखने की कोशिश करिए। तो दोस्तों, अगर आपके शरीर पर ये घमौरिया या फिर ये prickly heat होने की वजह से आपको शरीर पर बहुत ही ज़्यादा इची यानी खुजली हो रहा है तो ऐसे कंडीशन में आपको क्या क्या मेडिसिन लेना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले जो है दोस्तों, आपकी स्किन पर एक कैलामाइन लोशन आता है जो कि लिनिकल नाम से भी जाना जाता है। ये आप लगा सकते हो। ये लगाने की वजह से आपकी जो स्किन पर जो खुजली हो रहा था वो कम हो जाएगा। उसके अलावा भी दोस्तों, आपको हाइड्रोकॉर्टिसन क्रीम भी लगाना चाहिए। जैसे कि क्यूटिसॉफ्ट नामक एक क्रीम है जिसके अंदर हाइड्रोकॉर्टिसन होता है। ये भी लगाने की वजह से आपके शरीर पर जो खुजली हो रहा था, जिस जगह पर घमौरिया है उस जगह पर लगाना चाहिए और ये लगाने की वजह से भी आपको ये खुजली कम हो जाएगा। तो दोस्तों, क्यूटिसॉफ्ट के अलावा भी दोस्तों और भी बहुत सारे ब्रांड मार्केट पर आपको मिल जाएगा, तो उस हिसाब से जो भी मिले उस हिसाब से आप लगा सकते हो। तो दोस्तों, अगर आप ये सब यूज़ करने के बाद भी अगर आपको खुजली कम नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप एंटी हिस्टामिन टैबलेट यूज़ कर सकते हो, जैसे कि लेवोसेट्रिजिन या फिर सेट्रिजिन यूज़ कर सकते हो, जैसे कि लेबोरिट, लेबोसेट या फिर सेट्रिज। ये सब टैबलेट जो कि लेवोसेट्रिजिन फाइव एम जी के हिसाब से आता है, जो रात के सोने के टाइम ही खाना चाहिए या फिर आप दिन में भी खा सकते हो, लेकिन ये टैबलेट खाने की वजह से आपको नींद भी आ सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको बहुत ही ज़्यादा खुजली है तो दोस्तों आप ये मेडिसिन आप ट्राई कर सकते हो। अगर इससे भी अगर आपको रिलीफ ना मिले या फिर खुजली कम ना हो रहा है तो दोस्तों आप डॉक्टर से या फिर डर्माटोलॉजिस्ट से कंसल्ट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आपको क्या कहना है तो नीचे comment बॉक्स पर जरूर बताइए और दोस्तों वीडियो को लाइक, comment और शेयर जरूर करिए। तो मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।